Hello students, welcome to the Gyan Ganga Academy's interactive classes. यह हमारी हिंदी की पाठ्यपुस्तक रिमझिम भाग एक है और आज का हमारा Topic है पाठ 19 Chaar Chane. ये एक मजेदार कविता है और इस कविता में हम पढ़ेंगे कि कवि कहता है कि अगर उसके पास कुछ चने हों तो वो उन चनों के साथ बहुत मजेदार बातें कर सकता है। क्या-क्या कर सकता है, जानना चाहेंगे आप भी? तो चलिए पढ़िए मेरे साथ और मजे लीजिए इस वीडियो के। Chaar Chane, राइट। पैसा पास होता तो चार चने लाते, चार में से एक चना तोते को खिलाते, तोते को खिलाते तो टाएं टाएं गाता, टाएं टाएं गाता तो बड़ा मजा आता। पैसा पास होता तो चार चने लाते, चार में से एक चना घोड़े को खिलाते, घोड़े को खिलाते तो पीठ पर बिठाता, पीठ पर बिठाता तो बड़ा मजा आता। पैसा पास होता तो चार चने लाते, चार में से एक चना चूहे को खिलाते, चूहे को खिलाते तो दांत टूट जाता, दांत टूट जाता तो बड़ा मजा आता। है ना मजेदार कविता? क्या था इसमें कि अगर एक बच्चे कह रहे हैं कि अगर हमारे पास पैसे होते ना तो हम क्या खरीद के लाते, चार चने खरीद के लाते और उन चार में से एक चना हम तोते को खिलाते और तोते को खिलाते तो वो टाएं टाएं करके हमें बड़ी सुंदर सुंदर आवाज सुनाता। फिर अब वो कहते हैं कि अगर हमारे पास पैसे होते तो हम चार चने लेके आते, उसमें से एक चना हम घोड़े को खिला देते और उससे क्या होता, घोड़ा भी खुश हो जाता और वो अपनी पीठ पर बिठाता और हमें खूब सैर कराता, जिससे कि हमें बड़ा मजा आता। और अगर हमारे पास पैसे होते तो हम चार चने खरीद के लाते और उसमें से एक चना हम चूहे को खिलाते और चूहे को खिलाते तो चना क्योंकि सख्त होता है तो शायद चूहे का दांत टूट जाता और अगर चूहे का दांत टूट जाता तो वो चीजें कुतर नहीं पाता और जब कुतर नहीं पाता तो हमारा नुकसान नहीं करता, तो इससे भी हमें बड़ा मजा आता, राइट।
है ना मज़ेदार कविता? तो ऐसे ही इसको पढ़ेंगे और अच्छे से इस कविता को लर्न करेंगे। राइट गुड अब फटाफट इसके अभ्यास प्रश्न कर लेते हैं। ठीक है ना? चार चने देकर इनसे क्या क्या करवाया जा सकता है? अब वो कहता है कि अगर आपके पास चने होते हैं और तो आप उनमें से अगर ये चना माली को दोगे तो आप उससे क्या काम करवा सकते हो? जैसे कि कविता में हमने कराया, क्या कराया कि हमने तोते से टाए टाए सुनी, घोड़े को खिलाया तो उसकी पीठ पर बैठ के सवारी की, है ना? तो अब अगर हम माली को देते तो हम उससे क्या करवा सकते थे? हम उससे फूल मांग सकते थे उसके बगीचे के, है ना? माली कौन होता है? जो बगीचे की देखभाल करता है है ना? ऐसे ही हलवाई हलवाई कौन होता है? जो मिठाइयाँ बनाता है बढ़िया बढ़िया। तो अगर हलवाई को देते तो हलवाई से हम क्या काम करवा सकते थे? भाई उससे कोई मिठाई मांग सकते थे खाने को, है ना? ठीक उसी प्रकार दीदी को देते, आपके घर में दीदी होगी, अगर दीदी को आप चने खिलाते तो क्या कराते? भाई दीदी से आप अपनी पढ़ाई से कोई बात कर सकते थे, पढ़ाई में मदद मांग सकते थे, कोई दीदी का खिलौना ले सकते थे खेलने के लिए, है ना? और दोस्त को खिलाते तो ठीक ऐसे ही दोस्त को अगर खिलाते तो दोस्त के पास कोई अच्छा खिलौना होता या कोई चीज़ होती तो आप उससे मांग सकते थे और मज़े कर सकते थे, है ना? नेक्स्ट है किसने खाया, किसने खाया। अब चार चनों में से एक चना को खिलाया, किसको खिलाया था सबसे पहले? वेरी गुड, तोते को। तो एक चना तोते को खिलाया, दूसरा चना किसको खिलाया हमने? वेरी गुड, घोड़े को खिलाया, और तीसरा चना हमने चूहे को खिलाया था, है ना? अब आगे क्या कह रहा है वो? एक चना बच गया आपके पास, चार में से तीन चने तो चले गए, एक तोते के पास, एक घोड़े के पास और एक चूहे के पास। अब आपके पास बचा है एक चना, एक चना बच गया, उसे किसे खिलाओगे? अगर आपके पास एक चना बच जाएगा तो आप किसे खिलाना चाहोगे? सोचो और लिखो, ठीक है ना? अब अगर मैं अपनी बात करूं तो अगर मेरे पास एक चना होता तो मैं अपनी मां को खिलाता। किसको खिलाता? अपनी मां को। और क्यों खिलाता मां को? क्योंकि मेरी मां मुझे बहुत प्यार करती है, मेरा अच्छे से देखभाल करती है, है ना? और मेरी हर बात को मानकर मुझे हमेशा खुश रखती है, है ना? तो ऐसे ही आप भी सोचो कि अगर आपके पास एक चना बच जाए तो आप किसे खिलाना चाहोगे, है ना? ठीक है ना? तो ये थी आपकी कविता चार चने। राइट स्टूडेंट्स, मुझे आशा है कि आपको ये चैप्टर और कविता पसंद आई होगी। आप इसे अच्छे से लर्न करेंगे और सुंदर सुंदर राइटिंग में अपना वर्क करेंगे और रीडिंग प्रैक्टिस करेंगे बार बार। ठीक है, आज के लिए इतना ही। Take care, good day.
I hope you enjoyed our video. Thanks for being with us.